NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Rafael डील के बारे में, जिस पे काफ़ी इस वक्त चर्चा हो रही है और काफ़ी विवादास्पद हो चुकी है। रघु, इस वक्त जो है प्रेसिडेंट Hollande ने अभी बात किया है कि ये जो कह रहे हैं कि Dassault और रिलायंस के बीच पे जो संबंध हुए हैं, ये हिंदुस्तान की सरकार की तरफ से आई है, फ्रेंच वालों ने नहीं किया, Dassault ने नहीं किया, सरकार, फ्रेंच सरकार ने नहीं किया, Dassault ने नहीं किया, ये उन पर थोपा गया है। तो इसके खिलाफ दूसरे तरफ से सरकार कह रही कि नहीं, Nirmala Sitaraman पहले कह चुके हैं कि ये तो उनकी डिसीजन थी, हमारे इससे कोई लेना देना नहीं। इस पर क्या लगता है?
देखिए, मैं बहुत ही हैरान होता अगर ये बात सही आती कि Dassault ने अंबानी और रिलायंस कंपनी को सेलेक्ट किया होता अपने आप। पहली बात यह है कि जब मोदी साहब गए थे फ्रांस में और फ्रांस की सरकार से ये बात की इस रफ़ाल डील के बारे में, तब तक 126 जहाज़ के बारे में बात हो रही थी जिसका एचएएल के साथ संबंध था,
दो दिन पहले डिफेंस मिनिस्टर भी कह चुका था एचएल के साथ संबंध हो रहा है,
कि एचएएल के साथ होना है, हिंदुस्तान एयरोनॉटिक्स के साथ। यकायक जब मोदी साहब ने यह तय किया कि पिछला टेंडर को हम कैंसिल करेंगे और नया डील लेंगे, तो चंद दिन के अंदर कैसे एक कंपनी Dassault जैसे बड़ा कंपनी, एक अनजान कंपनी अनिल अंबानी की रिलायंस कंपनी के साथ इतना बड़ा डील तय कर सकता है? मुझे तो ये बिल्कुल मुमकिन नहीं लगता, कमर्शियल तौर से या सामरिक तौर से। और मैं इस बात से भी हैरान हूँ कि भारत सरकार ये कहे कि 50% ऑफसेट तो हमने करना है बड़े डील में, पर आपने जिसके साथ करना है जो मर्जी है वो कर लो,
ऐरे गहरे किसी से कर लो।
किसी से कर लो। ये तो कोई मायने नहीं रखता, ना तकनीकी तौर पे ना सामरिक तौर पे। आफ्टर ऑल 50% ऑफसेट करने का मकसद केवल पैसे कमाना, और वो भी किसी व्यक्ति से, किसी भी कंपनी से कुछ भी बना के, ये उसका मतलब नहीं है। ऑफसेट का मतलब ये होता है कि आप ना केवल एक मशीन को ख़रीदें, पर उसकी तकनीक को आप, आप अपनाएं, देश के अंदर आए, ताकि अगले चरण में ऐसी तकनीक को आप खुद बना पाएँ और इंपोर्ट करने की ज़रूरत ना पड़े। इसमें सरकार को वाजह है कि सरकार इसमें एक अहम रोल प्ले करे चुनने के लिए कि कौन सी टेक्नोलॉजी आप अपनाना चाहते हैं, वो उस टेक्नोलॉजी को अपनाने के लिए कौन सी कंपनी बेहतर रहेगा, ये तो सरकार ही तय करेगी। और यही वजह है कि सरकार ने अब नई प्रोक्योरमेंट पॉलिसी में एक चैप्टर बनाया है जिसको कहते हैं strategic partnership programme. Strategic partnership programme में ये लिखा गया है कि भारत सरकार चुनेगी पार्टनर को ऑफसेट के लिए या पार्टनरशिप के लिए। तो ये अगर आप स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप कह रहे हो तो बाकी जितने कॉन्ट्रैक्ट हैं वो स्ट्रेटेजिक नहीं है। इसका मतलब आप पनवाड़ी के पास एक कॉन्ट्रैक्ट दे दो कुछ भी बनाने के लिए तो वो भी चलेगा क्या? ये तो मुझे समझ नहीं आता।
तो एक सवाल इस पे जो अहम सवाल बन के आता है, जिस इस तरह के सामरिक कोई भी चुक्ति जब होती है, एग्रीमेंट होती है, तब मान के चलना चाहिए कि सर दोनों देश की सरकार पूरी तरह से इसमें जुटते हैं। ये प्राइवेट कंपनी के लिए भी प्राइम मिनिस्टर्स, प्रेसिडेंट्स आते हैं डील करने के लिए। तो ये कभी भी ये सिर्फ एक प्राइवेट डील्स नहीं होते सरकार को हटा के। सरकार जब इतनी बड़ी पैमाने पे अस्त्र खरीदते हैं या हवाई जहाज़ खरीदते हैं, तब इसके पीछे एक राजनीतिक पूरी ताकत होती है। और ये कोई भी डील में ऐसा ये प्राइवेट लोग अपने आप तय करेंगे कभी नहीं होता।
बिल्कुल कभी नहीं होता। और वो भी ख़ास करके जब पिछला टेंडर जो कि एक मायने में कमर्शियल टेंडर था जो भारत सरकार फ्लोट करती है और बाकी कंपनी अप्लाई करते हैं और कमर्शियल तौर पे आप चुनते हैं कौन कंपनी है, उस टेंडर को कैंसिल करके सर भारत सरकार और फ्रांसीसी सरकार के बीच में ये समझौता हुआ है, तब आप कैसे कह सकते हो कि ये तो एक कमर्शियल डील है दोनों के बीच में? By definition this is an intergovernmental partnership, दो सरकारों के बीच में समझौता है तो सरकार जिम्मेदारी लेती है इसमें।
इसके बाद अभी कारवन अखबार जो पत्रिका है उस पर निकली है कि जो संबंध, जो डील साइन हुए उसी दिन Dassault और रिलायंस की चुक्ति भी साइन हुए थे। तो इससे तो और भी साफ है कि एक पहले से ये प्लान था और दोनों तरफ से जानकारी थी कि इसको इस तरह से करना है। तो एक तो ये रही इसकी बात। दूसरी बात जो है कि रिलायंस के बारे में बहुत बार ये कहा गया है कि एचएल एक कारगर विमान बनाने का क्षमता रखने वाली कंपनी है। रिलायंस के इसके बारे में क्या अभिज्ञता रहा, उसके एक्सपीरियंस क्या रहा, उसकी क्या काबिलियत रही इसमें?
देखिए, अनिल अंबानी की रिलायंस कंपनी, रिलायंस एरोस्पेस की मिलिट्री टेक्नोलॉजीज़ को लेके कोई एक्सपीरियंस नहीं है। उन्होंने हाल में पीपावाव डिफेंस जो शिपयार्ड है, प्राइवेट शिपयार्ड, उसको उन्होंने ख़रीदा है, जिसके वजह से वो दिखा सकते हैं कि हमारी कंपनी में कुछ एक्सपीरियंस है। एक्चुअली वास्तविकता में वो पीपावाव का एक्सपीरियंस है, रिलायंस एरोस्पेस का नहीं है। एरोस्पेस की बात छोड़िए, रिलायंस कंपनी के पास मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, उत्पादन की सेक्टर में कोई अनुभव नहीं है। जबकि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स, और अफसोस की बात यह है कि हमारे रक्षा मंत्री ने यह कहा है कि ये डील, पिछला डील जो था वो कोलैप्स हो गया इस वजह से कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के पास कोई क्षमता नहीं है। जब आप एक नई कंपनी है रिलायंस जैसे, जिसके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है, उसकी तुलना में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के पास कम से कम सत्तर साल का अनुभव है। लीडिंग इंटरनेशनल कंपनीज, रूस के मिग्स, रूस के सुखोई, इसी दसॉल्ट कंपनी के मिराज, ब्रिटेन के सी के हॉक ट्रेडर्स, इतने सारे जहाज़ को उन्होंने अपनी फैक्ट्रियों में बनाया है, अपग्रेड किया है, लाइसेंस मैन्युफैक्चरिंग किया है। इतनी क्षमता रखने वाली कंपनी जो आज आपके भारत के तेजस लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को भी बनाने जा रहा है, आप कैसे कह सकते हो कि इस कंपनी के पास क्षमता नहीं है और एक नई कंपनी जो आज एंट्री एंट्री मारा है जिसने डिफेंस सेक्टर में, कि उनके पास चंद दिन पहले आप उसको कह रहे हो, कोई तुलना ही नहीं है इन दोनों के बीच।
चंद दिन पहले ही हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के चेयरमैन भी इसके बारे में, प्राक्तन चेयरमैन भी इसके बारे में बात कर चुके हैं।
बिल्कुल वो इन्होंने स्पष्टता इसी बात पे दिया क्योंकि रक्षा मंत्री ने ऐसा एक स्टेटमेंट दिया है, बयान दिया है, तो उन्होंने यही स्पष्टता दी कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स ने Dassault के साथ पूरी अग्रीमेंट कर चुके थे, वर्क शेयर अग्रीमेंट कर चुके थे कि आप क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, और इसमें डिलीवरी शेड्यूल भी तय किया गया था। और अब रक्षा मंत्री और आ, हमारे एयरफोर्स के चीफ दोनों कह रहे हैं कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स का टाइमली डिलीवरी पे हमें चिंता थी, तो इसलिए हमने Dassault को लिया और कहा कि आप 36 जल्दी से दीजिए क्योंकि एचएएल अगर करेगा तो उसमें देर लगेगा। अब रफ़ाल के Dassault के साथ जब 36 लड़ाकू विमान के लिए जो समझौता किया गया है, 36 एयरक्राफ्ट भी वो तीन साल में दे रहे हैं, एक साल में 12 के आसपास, और 22 में आएगा।
छत्तीस एयरक्राफ्ट का 2022 में पहला बैच आ रहा है।
तो इतना अगर वो डिले करेंगे तो एचएएल इससे ज़्यादा क्या डिले करेगा?
एच एल कितना एल सी ए सप्लाई करने के वादा किया है?
पहले उन्होंने 12 तक किया था, अब उन्होंने उसी असेंबली लाइन को 18 तक का वायदा किया है। 18 जहाज़ एक साल में बनाना बहुत अच्छी गति है, पर अगर आप इससे भी ज़्यादा चाहते हैं तो थोड़ी और इन्वेस्टमेंट, एक लागत सरकार लगाए इन ल्यू ऑफ जो पेमेंट करेगी एच को, ताकि एक अच्छी असेंबली लाइन, एक नई असेंबली लाइन उसमें बनाए, ताकि 18 की जगह 20 हो, 24 हो, इतना साल में बनने की क्षमता रखते हैं एच और इस पे बातचीत की जा सकती है, कोई इसमें दिक्कत मुझे नहीं दिखता।
तो ये Hollande पे जो कटाक्ष किया गया था कि उसकी पार्टनर के लिए रिलायंस ने कोई फिल्म बनाई थी, इसी वजह से उनको Hollande ने थोपा था हिंदुस्तान के ऊपर इस एग्रीमेंट में कि रिलायंस के प्रति Hollande का कम नरम मिजाज था, पार्शियलिटी था। ये तो Hollande ने एकदम खंडित कर दिया है। और क्या लगता है आप इसके बाद जो अरुण जेटली फिर भी कह रहे हैं ये बातें आ रही है, Hollande का क्या इस पे इंटरेस्ट रह सकता है?
इसमें क्या है, उनका क्या इंटरेस्ट रह सकता है? अगर उनके पार्टनर ने अनिल अंबानी के साथ मिलकर कुछ फिल्म भी बनाया हो कुछ चंद डॉलर के लिए, तो इसके पीछे क्या सात बिलियन डॉलर का कॉन्ट्रैक्ट को लेके Hollande इसमें क्या इन्वॉल्व करेंगे? और अब हमारे वित्त मंत्री यहाँ तक बढ़ गए हैं कि ये कांग्रेस के नेता और Hollande के बीच में कुछ षड्यंत्र है। ये तो बात यह है कि हर चीज़ को लेके आप षड्यंत्र के रूप अगर दिखने लग गए, सबसे बड़ी षड्यंत्र जो चल रही है उसको आप छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, ये काफ़ी साफ नज़र आ रहा है।
तो अगर आप देखें जिस तरह से बातें निकल के आ रही है, पहली थी कितनी कीमत है, कितना 36 विमान के लिए आप कितना दे रहे हैं और पहले 126 विमान के लिए कितना रकम बाहर जा रहा था, उस पर चर्चा हुई, उस पर एक खुलासा जो हुआ हुआ है उससे बहुत अच्छा सरकार की छवि नहीं निकल रही है। इसके बाद दूसरी बात आई कि अनिल अंबानी को इस पे क्यों जोड़ा, जबकि अनिल अंबानी की कंपनीज इस वक्त आप जानते हैं कि N P S stressed assets में काफ़ी फंसे हुए हैं। तो वहाँ अब बात आ रही नहीं नहीं अनिल अंबानी तो Dassault ने चुना है, वो भी जो है तस्वीर अच्छी नहीं नज़र आ रही है।
मुझे सबसे अहम बात इस रफ़ाल के डील में दो बातें नज़र आती हैं, चाहे इसमें कुछ घोटाला हो ना हो, ये जब आगे इन्वेस्टिगेशन होगा कहीं ना कहीं तो कभी ना कभी ये बात निकलेगी, पर दो चीज़ मेरे ख्याल से अभी भी स्पष्ट हैं। पहला, जिस पारदर्शिता के साथ इस प्रकार के रक्षा के मामलों में लेके जब डील होता है, इस पारदर्शिता को लाने के लिए पिछले 10 साल से भारत ने एक डिफेंस प्रोक्योरमेंट पॉलिसी उसके अनेक अवतार मॉडिफाई करके एक रखा है। आपने यकायक एक टेंडर को साइड में रख के एक अलग से डील करना, यही पारदर्शिता पे सबसे बड़ा चोट है। और वो इसी बात को उठाता है फिर से कि क्या रक्षे, रक्षा के सौदे में पारदर्शिता के साथ बात नहीं की जा सकती। दूसरा, जब भारत के वायुसेना ने सोच समझ के काफ़ी सालों तक ट्रायल करके ये कहा था कि हमें 126 एडवांस्ड लड़ाकू जहाज़ चाहिए, उसके आधार पे टेंडर निकाल के कई जहाज़ों की तुलना करके रफ़ाल को चुना था। केवल रफ़ाल को चुना नहीं था, पर 126 जहाज़ों को चुना था। उसको भी आपने यकायक एक साइड में करके 36 पे आप उतर आए, तो ये सामरिक रूप से भी ये बड़ा आश्चर्यजनक बात है कि जहाँ एक तरफ आपकी वायुसेना कह रही है कि हमें 126 जहाज़ चाहिए और आपने जो है सरकार ने ये तय कर लिया कि 36 से काम चलाओ। ये दो बात मेरे ख्याल से देश को चोट पहुंचाएगा और देश की जो छवि है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे उस पर बहुत चोट आएगा।
दूसरी बात जो जो पहले कह रहे थे कि ऑफसेट्स का मतलब है कि हमें टेक्नोलॉजी को कैसे इंडिजनाइज करें, कैसे उसको हम ग्रहण करें, कैसे अब अपने काबिलियत इस पर बढ़ाएं, ये सब चीज़ें इस तरह के डील्स अगर हो, आप जिस पे ना कोई इंडिजनाइजेशन की प्रपोजल है, ना कोई रफ़ाल बनाने की कोई ऑफसेट पे चिंता है, तो ये सब मिल के हमारा एक जो भी अनिल अम्बानी के कंपनी को जाएगी, एक हिसाब से उनको तो एक गिफ्ट है, बट डिफेंस के लिए इसका कोई फ़ायदा डायरेक्टली दिख नहीं रहा।
बिल्कुल। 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 तो क्या फ़ायदा हुआ? बिल्कुल।
धन्यवाद रघु हमारे साथ होने के लिए। आज हम इस चर्चा को यही ख़त्म करते हैं। इस सवाल पर और दूसरे सवालों पर हम आपके सामने आते रहेंगे। देखते रहिएगा न्यूज़ क्लिक।